दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में कोरोना से बंद हो सकते हैं स्कूल, पीएम के साथ आज होगी सीएम की बैठक, पहले ही तैयार हुई कोरोना से लड़ाई की रणनीति। जी हां, देश में बढ़ रही कोरोना की रफ्तार और बच्चों पर खतरे को देखते हुए बिहार में स्कूलों को बंद किया जा सकता है। कोरोना की लड़ाई में फिर वही पांच हथियार, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग, जांच और वैक्सीनेशन के साथ जन जागरूकता की तैयारी है। इस दौरान इकोनॉमिक मैनेजमेंट को लेकर बड़ी प्लानिंग है। सत्ताईस अप्रैल को पीएम के साथ सीएम की बैठक के बाद बिहार में नई गाइडलाइन जारी हो सकती है। पीएम की बैठक से पहले राज्य के सभी जिलों के डीएम से पूरी रिपोर्ट तलब की गई है। कोरोना की पहली लहर से लेकर अब तक के हालात पर पूरा मंथन किया जा रहा है। आपको बता दें कि कोरोना के बिहार में अभी हालात सामान्य है, लेकिन देश में तेजी से बढ़ रहा कोरोना डरा रहा है। देश की कोरोना के संक्रमण से बचाने और राज्यों की तैयारियों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्ताईस अप्रैल को देश के सभी राज्यों के सीएम के साथ बैठक करेंगे। इसकी तैयारी बिहार में दो दिनों से चल रही है। सीएम नीतीश कुमार पूरी तैयारी में लगे हैं। स्वास्थ्य विभाग के साथ राज्य के अड़तीस जिलों के जिला प्रशासन से पूरी रिपोर्ट तलब कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, देश में बच्चों के लिए दो वैक्सीन की मंजूरी, 6 से 12 साल के बच्चों को कोवैक्सीन और 12 से अधिक की उम्र वालों को जायकोव डी लगेगी। जी हाँ, भारत के औषधि महानियंत्रक डीसीजीआई ने 6 से 12 साल तक के बच्चों के लिए भारत बायोटेक की कोवैक्सीन की इमरजेंसी यूज की मंजूरी दे दी है। इसके अलावा 12 साल से अधिक की उम्र के बच्चों के लिए जाइडस कैडिला के जाइकोव डी वैक्सीन को भी इमरजेंसी यूज की मंजूरी दे दी गई है। यह फैसला drugs controller general of India के सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी की मीटिंग के बाद लिया गया है, जिसमें भारत बायोटेक की कोवैक्सीन को दो से बारह साल की उम्र के बच्चों को लगाने के लिए डेटा मांगा गया था। आपको बता दें कि फिलहाल बारह से चौदह साल के बच्चों को कोर्बेवैक्स वैक्सीन दी जा रही है। पंद्रह से सत्रह साल के बच्चों को कोवैक्सीन का डोज दिया जा रहा है। आज मिली मंजूरी के बाद देश में छह से बारह साल और उससे अधिक उम्र के बच्चों को कुल तीन कोरोना वैक्सीन लगाई जाएगी। बड़ी खबर, रेगिस्तान सा तपेगा बिहार, बहत्तर घंटे में 45 डिग्री पार हो सकता है तापमान, हीट वेव की चपेट में 19 जिले। जी हाँ, बिहार में रेगिस्तान की तरह तपिश होने वाली है। बहत्तर घंटे में पारा 45 डिग्री के पार पहुंच सकता है। 19 जिलों में गर्मी और बढ़ेगी, जबकि प्रदेश के 14 जिले रेड जोन में है। राज्य के अधिकांश जिले लू की चपेट में है। दक्षिण बिहार में तो आसमान से लेकर जमीन तक आग बरस रही है। आने वाले तीन दिनों में बिहार के 19 जिलों में हीट वेव की बड़ी चुनौती है, जिसको लेकर मौसम विभाग ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौसम विभाग ने दक्षिण बिहार के 19 जिलों बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया में मौसम विभाग ने हीट वेव को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है। इसमें बांका और जमुई में तो बड़ा खतरा बताया गया है। बक्सर और बांका के साथ जमुई में पारा 45 डिग्री के पार जाने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिण पश्चिम बिहार के छह, दक्षिण बिहार, मध्य बिहार के आठ और दक्षिण पूर्व बिहार के पाँच जिलों में गर्मी से खतरा बढ़ जाएगा। मौसम विभाग ने इन जिलों में लोगों को दोपहर में घरों से बाहर निकलने की मनाही की है। बड़ी खबर, बिहार में जल संकट की समस्या नहीं, पानी की समस्या हो तो इस नंबर पर करे कॉल 24 घंटे के अंदर होगा समाधान। जी हाँ, बिहार में भीषण गर्मी पड़ने के बाद भी इस बार जल संकट की स्थिति नहीं है, न ही राज्य के किसी ज़िले में ऐसी स्थिति बनती दिख रही है। बिहार के पीएचडी मंत्री रामप्रीत पासवान ने मंगलवार को बताया कि सरकार पूरे पंचायत पर नज़र रख रही है। राज्य के पहाड़ी इलाकों में भी फ़िलहाल स्थिति बेहतर है। जल स्तर की शिकायत के लिए मंत्रालय की तरफ़ से विशेष टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। पानी की समस्या होने पर जनता one eight double zero one two three double one two one number पर शिकायत कर सकते हैं। मंत्री ने 24 घंटे के भीतर इसके समाधान का भरोसा दिया है। उन्होंने बताया कि पहाड़ी इलाके और कैमूर के जनजातीय क्षेत्रों में टैंकर से पानी पहुँचाया जाएगा। बड़ी खबर, कैमूर जंगल छह महीने में बनेगा टाइगर रिजर्व, वाल्मीकि नगर से दोगुना होगा। एनटीसीए को जल्द भेजा जाएगा प्रस्ताव, पचहत्तर प्रतिशत प्रक्रिया पूरी। जी हाँ, कैमूर अभ्यारण्य बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व बनेगा। इसके लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग करीब पचहत्तर प्रतिशत प्रक्रिया पूरी कर चुका है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के निर्देश पर कैमूर जंगल की मैपिंग कर बफर जोन और कोर जोन तैयार कर लिया गया है। जल्द ही विभाग इसकी सूची एनटीसीए को भेजेगा। बफर जोन में अठारह गाँव भी है, सभी गाँव को सुरक्षित रखा गया है, ग्रामीण शिफ्ट नहीं होंगे। सूची मिलने के बाद एनटीसीए की टीम कैमूर अभ्यारण्य का जायजा लेने पहुंचेगी। पर्यावरण, वन एवं जलवायु विभाग के मुताबिक कैमूर जंगल टाइगर रिजर्व के सारे मानकों को पूरा करता है। अभी अभ्यारण्य में कौन कौन से जानवर है, कितनी संख्या में है, इसका सर्वे चल रहा है। यह सर्वे अगले माह में फाइनल हो जाएगा। उम्मीद है कि छह माह में एनटीसीए कैमूर अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित कर देगा। यह वाल्मीकि नगर स्थित टाइगर रिजर्व से दोगुना बड़ा होगा। बड़ी खबर, बिहार के पाँच बिजली घरों से आपूर्ति ठप, गांवों में तीन से छह और शहरों में दो घंटे से ज़्यादा की कटौती। जी हाँ, भीषण गर्मी के बीच देर शाम दो और बिजली घरों में उत्पादन बंद होने के बाद सेंट्रल सेक्टर से बिजली की आपूर्ति में कटौती से बिहार में बिजली संकट फिर से गहरा गया है। हाल है यह कि पूरे प्रदेश में भारी लोड शेडिंग की जा रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में तीन से छह घंटे तक की कटौती हो रही है, जबकि शहरी इलाकों में भी दो दो घंटे से अधिक बिजली गुल हो रही है। इस सत्र में पहली बार पूरे दिन रात लोड शेडिंग की जा रही है। सबसे बड़ी परेशानी तो यह है कि जरूरत पूरी करने के लिए बाजार में भी बिजली उपलब्ध नहीं है। आपको बता दें कि बिहार चाहकर भी मांग के अनुरूप महँगी बिजली भी नहीं खरीद पा रहा है। सूबे की जरूरत 6000 मेगावाट है, जबकि उपलब्धता छियालीस से अड़तालीस मेगावाट के बीच रह गई है। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा कि तकनीकी कारणों से दिक्कत हुई है, जरूरत पड़ने पर अन्य स्रोतों से बिजली लेकर आपूर्ति करेंगे। सूबे में किसी सूरत में संकट नहीं होने देंगे।
बड़ी खबर, तंबाकू पर पूर्ण प्रतिबंध लगाए जाने की मांग पर पीएचई में हुई सुनवाई, तीन माह के अंदर सक्षम प्राधिकारी को निर्णय लेने का निर्देश। जी हाँ, बिहार में तंबाकू पर पूर्ण प्रतिबंध लगाए जाने की मांग को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ता को अपनी शिकायत के साथ सक्षम प्राधिकारी से संपर्क करने को कहा है। साथ ही सक्षम प्राधिकार को तीन महीने के अंदर इस पर फैसला लेने का निर्देश दिया है। बता दें कि जनहित याचिका में तंबाकू, निकोटीन युक्त किसी भी प्रकार के गुटखा, पान मसाला का निर्माण, भंडारण, वितरण, परिवहन, प्रदर्शन या बिक्री पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की मांग की गई है। पटना हाईकोर्ट में दायर जनहित याचिका के अनुसार राज्य सरकार ने इस तरह का प्रतिबंध लगाने का आदेश पहले से ही जारी किया है। बड़ी खबर, बिहार के डाकघरों में अगले माह से मिलेगी ई बैंकिंग की सुविधा, ई पेमेंट करना होगा आसान। जी हाँ, सूबे में मई के पहले सप्ताह से डाकघर के करोड़ों खाता धारकों को ई बैंकिंग की सुविधा मिलनी शुरू हो जाएगी। इसके बाद डाकघर के खाता धारक भी गूगल पे से शीघ्र भुगतान कर पाएंगे। इसके बाद पेंशन व मनरेगा के श्रमिकों को सबसे अधिक लाभ होगा। इसके लिए सिस्टम को अपडेट करने का काम शुरू हो चुका है। ई बैंकिंग सेवा में निफ्ट को भी शामिल किया गया है। अगली बड़ी खबर, पूर्णिया में बिहार का सबसे बड़ा एथेनॉल प्लांट बनकर तैयार, तीस अप्रैल को नीतीश कुमार करेंगे उद्घाटन। जी हाँ, बिहार के लोगों को पूर्वोत्तर भारत के सबसे बड़े पेप्सी प्लांट के बाद पहले एथेनॉल प्लांट का तोहफा मिलने जा रहा है। राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तीस अप्रैल को इस नए प्लांट का उद्घाटन करने जा रहे हैं। यह एथेनॉल प्लांट औद्योगिक विकास की ओर अग्रसर पूर्णिया को एथेनॉल उद्योग एक कदम और आगे ले जाएगा। पूर्णिया के धमदाहा अनुमंडल के गणेशपुर परोड़ा में बिहार का पहला एथेनॉल प्लांट बन गया है। यह प्लांट एक सौ चार करोड़ की लागत से इंडियन बायोफ्यूल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा करीब पंद्रह एकड़ जमीन पर बनाया गया है। इस प्लांट से एक दिन में पैंसठ हजार लीटर एथेनॉल का उत्पादन किया जाना है। बड़ी खबर, गर्मी से अभी राहत नहीं, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, सुपौल में होगी उनतीस से बारिश। जी हाँ, बिहार में गर्मी से फिलहाल राहत नहीं मिलने वाले है। मौसम विभाग के मुताबिक अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार और सुपौल जिलों में उनतीस अप्रैल से मेघ गर्जन के साथ बारिश की संभावनाएं हैं। साथ ही मौसम विभाग के मुताबिक भागलपुर और आसपास के इलाकों में उनतीस अप्रैल तक राहत नहीं मिलने वाले है। आसमान साफ रहेगा। अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस तक रहेगा। हालांकि न्यूनतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना है। नमी पचासी फीसदी तक रहने की संभावना है। वहीं तीस अप्रैल से आसमान में आंशिक रूप से बादल छाने लगेंगे। इससे अधिकतम तापमान में बयालीस डिग्री सेल्सियस से गिरकर अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक आ जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में चार गुना बढ़ी रोजगार मांगने वालों की संख्या, ऑनलाइन पोर्टल पर चौदह लाख युवाओं ने कराया निबंधन। जी हाँ, राज्य में तीन लाख लोगों ने रोजगार के लिए एन पोर्टल पर आवेदन किया है। पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में यह चार गुना से अधिक है। वहीं ऑनलाइन पोर्टल पर 2015 से अब तक राज्य के 14 लाख से अधिक बेरोजगार युवाओं ने अपना निबंधन कराया है। बेरोजगारों को ऑनलाइन निबंधन की सुविधा एनसीएस पोर्टल पर 2015-16 से मिली हुई है। पहले साल बिहार के मात्र इक्यावन सौ बावन बेरोजगारों ने ही ऑनलाइन पोर्टल पर निबंधन किया, लेकिन 2016-17 में छह लाख पाँच हजार तीन सौ संतानवे बेरोजगारों ने पोर्टल पर निबंधन किया। साथ ही 2017-18 में एक लाख तिरपन हजार सात सौ नौ तो 2018-19 में एक लाख तिरालीस हजार आठ सौ अंठावन बेरोजगारों ने पोर्टल पर निबंधन किया। 2019-20 में एक लाख अठारह हजार आठ सौ अट्ठाईस बेरोजगारों ने पोर्टल पर निबंधन किया। वहीं कोरोना के कारण 2020-21 में सबसे कम इकहत्तर हजार आठ सौ सत्रह बेरोजगारों ने ही पोर्टल पर निबंधन किया, लेकिन जैसे ही कोरोना का प्रभाव खत्म हुआ 2021-22 में तीन लाख पाँच हजार छह सौ तिरासी बेरोजगारों ने पोर्टल पर निबंधन किया, जो हाल के वर्षों में सबसे अधिक है। बड़ी खबर, बिहार के कृषि विभाग में छब्बीस सौ सड़सठ पदों पर शीघ्र होगी नियुक्ति, बीएसएससी से निकलेगा विज्ञापन। जी हां, बिहार सरकार शीघ्र ही कृषि विभाग में विभिन्न श्रेणी के छब्बीस सौ सड़सठ पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने जा रही है। इसमें प्रखंड कृषि अधिकारी के सात सौ चौहत्तर पद, सहायक निदेशक कोटि वन और वर्ग टू के उन्यासी पदों का रोस्टर क्लियरेंस करते हुए सामान्य प्रशासन विभाग को नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की अनुशंसा भेज दी गई है। इसके साथ ही कृषि समन्वयक के 1470 पद, उद्यान सेवक के दो सौ सैंतालीस पद तथा उद्यान लिपिक के सतासी पदों का रोस्टर क्लियरेंस करते हुए कर्मचारी चयन आयोग को कृषि विभाग द्वारा अनुशंसा भेजी गई है। आपको बता दें कि कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने यह घोषणा मंगलवार को विभाग के नवनियुक्त दो सौ अट्ठाईस कृषि अधिकारियों के प्रवेशकालीन प्रशिक्षण शिविर के शुभारंभ कार्यक्रम में किया। बड़ी खबर, बिहार में बस की यात्रा हुई और सुरक्षित, 24 घंटे रहेगी सरकार की नजर, तुरंत मिलेगी ऑन स्पॉट मदद। जी हाँ, यात्री सुरक्षा को देखते हुए सार्वजनिक वाहनों की अब परिवहन मुख्यालय से लाइव ट्रैकिंग हो सकेगी, यानी बस व टैक्सी जैसे सार्वजनिक वाहन कब कहाँ है इसकी हर पल जानकारी मिलेगी। वाहनों के लोकेशन के लाइव ट्रैकिंग के लिए परिवहन विभाग मुख्यालय में कमांड एंड कंट्रोल सेंटर शुरू हो गया है। मंगलवार को परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने इसका उद्घाटन किया है। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पटना से लाइव ट्रैकिंग की शुरुआत की गई है। फिलहाल बिहार राज्य पथ परिवहन निगम के बसों की रियल टाइम मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके बाद अन्य शहरों में संचालित सार्वजनिक परिवहनों के वाहनों में यह सुविधा शुरू की जाएगी। परिवहन मंत्री ने बताया कि सार्वजनिक परिवहन के वाहनों में महिलाओं एवं यात्रियों की सुरक्षा के उद्देश्य से व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस और इमरजेंसी बटन लगाया जाना अनिवार्य किया गया है। इससे सार्वजनिक परिवहन के वाहनों की कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के जरिए लाइव मॉनिटरिंग की जा सकेगी। 1 अगस्त 2022 तक प्राइवेट बसों में वीएलईडी एवं इमरजेंसी बटन लगाया जाना अनिवार्य हो जाएगा।
बड़ी खबर, बिहार में बिजली कनेक्शन के लिए अब जमीन का रसीद जरूरी नहीं, बदलने वाला है नियम। जी हाँ, प्रदेश में अब बिजली कनेक्शन के लिए अब जमीन के रसीद देना जरूरी नहीं होगा। आम उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए बिजली कंपनी नियमों में बदलाव करने जा रही है। अब नए कनेक्शन के लिए लोग अगर जमीन के रसीद के बदले शपथ पत्र भी जमा कर देंगे तो उन्हें कनेक्शन दिया जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ग्रामीण और शहरी इलाकों में यह देखा जा रहा है कि लोग कई सालों से जिस जमीन पर रह रहे हैं उसके पास उसकी रसीद नहीं है। एक समस्या यह भी है कि रसीद रहते या खरीद जमीन की ही होती है। ऐसे में कोई अगर गैर मजरुआ जमीन पर रह रहा तो उसके पास रसीद नहीं है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में बेरोजगारी दर बढ़ने का मुख्य कारण क्या है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।